नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको sbi credit card को activate कैसे किया जाता है इसके बारे में पूरी जानकारी स्टेप बाय स्टेप देने वाला हूं। अगर आपको भी एसबीआई का कोई भी नया क्रेडिट कार्ड मिला है तो सबसे पहले आपको उसे activate करना होता है, उसका पिन जनरेट करना होता है और कुछ ट्रांजैक्शन होते हैं उसको enable करना होता है। वो कैसे किया जाता है इसी के बारे में मैं आज आपको पूरी जानकारी देने वाला हूँ, ताकि आप कोई भी ट्रांजैक्शन करें तो सक्सेसफुली हो जाए, आपका कोई भी ट्रांजैक्शन फेल ना हो जाए। तो आइए जान लेते हैं कैसे किया जाता है sbi credit card को activate. मेरा नाम है सचिन और आप देख रहे हैं card Pandit dot com. Video शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा, अगर आप चाहते हो किसी भी क्रेडिट कार्ड के लिए APPLY करने जो लाइव मूवी देखना चाहते हो तो उससे रिलेटेड क्रेडिट कार्ड देखने को मिल जाते हैं। रेफर एंड अर्न करके भी पैसा कमा सकते हो, जीरो बैलेंस वाला सेविंग अकाउंट भी इसमें ओपन कर सकते हो। तो जो भी क्रेडिट कार्ड आपको पसंद आता है सिर्फ उसके ऊपर APPLY now का बटन होता है, उसके ऊपर क्लिक करना है। जो भी आपकी पर्सनल डिटेल होती है, ऑफिशियल डिटेल होती है, वो फिल करनी है और सबमिट करना है। जैसे आप सबमिट करेंगे तो आपको कुछ ही दिन के अंदर आपको बताएगा कि आपको ये क्रेडिट कार्ड मिलेगा या नहीं। लेकिन हमारे देखे लिंक से अगर APPLY करते हैं तो आपको ज़्यादा चांसेस होते हैं क्रेडिट कार्ड मिलने के, तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो sbi credit card को activate करने के लिए यहाँ पे मैं आपको दो से तीन तरीके बताता हूँ, जिसके जरिए आप sbi credit card को बड़ी आसानी से अपडेट कर सकते हो, activate कर सकते हो। तो सबसे पहला तरीका है, आप नेट बैंकिंग के जरिए अपने sbi credit card को activate कर सकते हो। दूसरा है, एटीएम में जाकर आप अपने sbi credit card को activate कर सकते हो। और तीसरा है, मोबाइल बैंकिंग के जरिए भी घर बैठे अपने मोबाइल से ही sbi credit card को activate कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं आपको मोबाइल बैंकिंग के जरिए sbi credit card को किस तरह से activate किया जाता है इसके बारे में पूरी जानकारी स्टेप बाय स्टेप दे रहा हूँ। तो सबसे पहले आपको sbi card application आता है, उसको आपको डाउनलोड करना है। डाउनलोड होने के बाद आपको साइन अप करना होता है। साइन अप कैसे किया जाता है इससे रिलेटेड मैंने पहले से वीडियो बना के रखा है, अगर आप देखना चाहते हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे सारी इंफॉर्मेशन क्रेडिट कार्ड के रिलेटेड आ चुकी है। जैसे कि यहाँ पे मेरा नाम, यहाँ पे मेरा credit card number, available balance कितना है, टोटल क्रेडिट लिमिट कितना है और मैंने कितना यूज किया है और मुझे अभी कितना पे करना है और मेरा मिनिमम अमाउंट ड्यू कितना है। यहाँ पर अगर मैं चाहूँ तो इसे ईएमआई में भी कन्वर्ट कर सकता हूँ। तो ये सारी इंफॉर्मेशन आपको फ्रंट में देखने को मिल जाती है। लेकिन इसे यूज करने से पहले मुझे यहाँ पर मुझे ये क्रेडिट कार्ड को activate करना होता है। तो सबसे पहले मुझे क्या करना है, यहाँ पर देख सकते हो सर्विसेज करके है नीचे की तरफ, यहाँ पर यहाँ पर इसके ऊपर क्लिक करना है। मैं आपको दिखाता हूँ, मुझे ये अभी अभी क्रेडिट कार्ड मिला है, यहाँ पर देख सकते हो मुझे ये अभी अभी क्रेडिट कार्ड मिला है। तो मुझे सबसे पहले इसे activate करना होता है। मेरे पास पहले से एक था एसबीआई का, यही क्रेडिट कार्ड था, लेकिन वो एक्सपायर हो चुका था, इसी वजह से मुझे नया क्रेडिट कार्ड मिला है। तो मुझे इसका, इसको activate करना है और मुझे कुछ ट्रांजैक्शन enable करना है और इसका पिन भी सेट करना है। तो ये सारी जानकारी आज मैं आपको इसी वीडियो में देने वाला हूँ। तो सबसे पहले आपको activate करना होता है। तो activate करना मतलब आपको इसका पिन जनरेट करना होता है। तो पिन जनरेट करने के लिए क्या करना होता है, यहाँ पे देख सकते हो चेंज कार्ड पिन करके होता है, उसके ऊपर क्लिक करना है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, चेंज कार्ड पिन है उसके ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपका जो भी क्रेडिट कार्ड है वो आपको सिलेक्ट करना है। अगर आपके पास एक ही है तो एक ही दिखाएगा, अगर आपके पास दो तीन एसबीआई का क्रेडिट कार्ड है तो यहाँ पे आपके दो तीन sbi credit card आ जाएंगे। तो फिलहाल मैं ये सिलेक्ट कर देता हूँ और जनरेट ओटीपी है उसके ऊपर क्लिक करूंगा। जैसे यहाँ पे मैं ओटीपी पे क्लिक करूंगा तो मेरे मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी पे ओटीपी चला जाएगा। यहाँ पे देख सकते हो मेरे मोबाइल नंबर और ओटीपी यहाँ पे आ चुका है। इसे मैं कॉपी कर देता हूँ और मेरे एक ईमेल आईडी पे भी ओटीपी गया होगा। तो यहाँ पे मैं ओके पे ऊपर क्लिक करूँगा और यहाँ पे मुझे ओटीपी इंटर करना है। तो यहाँ पे मैं ओटीपी इंटर कर रहा हूँ। इसके बाद यहाँ पे मुझे पिन जनरेट करना होता है, यहाँ पे मैं कर देता हूँ। आप यहाँ पे देख सकते हो दो बार एक यहाँ पे एंटर your new pin और कंफर्म your new pin. तो यहाँ पे आपका जो भी पिन होगा वही यहाँ पे एंटर करना है और सबमिट के ऊपर क्लिक करना है। तो मैं मेरा यहाँ पे पिन इंटर कर देता हूँ। पिन इंटर करने के बाद नीचे की तरफ सबमिट का बटन होता है उसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे यहाँ पे मैं सबमिट के ऊपर क्लिक करूंगा तो यहाँ पे देख सकते हो your card pin has been successfully change. मैं आपको जूम करने की कोशिश करता हूँ ताकि आपको भी दिखे। तो यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे मेरा जो कार्ड पिन है वो सक्सेसफुली चेंज हो चुका है। मतलब यहाँ पे मेरा जो क्रेडिट कार्ड है वो सक्सेसफुली activate हो चुका है। तो अभी मुझे क्या करना है, मैंने पिन तो चेंज किया, अभी मुझे इसका online usage मुझे इनेबल करना होता है, डोमेस्टिक या इंटरनेशनल। तो इसके लिए मैनेज कार्ड यूसेज होता है उसके ऊपर क्लिक करेंगे। अगर आप ये इनेबल नहीं करते तो आप जो भी ट्रांजैक्शन करने जाएंगे वो फेल होने वाला है, क्योंकि ये सबसे इम्पोर्टेंट होता है। आप जितनी बार भी पिन चेंज कर लो, लेकिन अगर आप इस सेटिंग को इनेबल या डिसेबल नहीं करते हैं तो, तो आपका जो भी ट्रांजैक्शन होगा वो फेल हो जाएगा। तो सबसे पहले आपको इसे भी इनेबल करना होता है। तो सबसे पहले मैं मैनेज कार्ड ट्रांजैक्शन है उसके ऊपर जाऊंगा। उसके ऊपर जाने के बाद यहाँ पे देख सकते हो मैं ऑनलाइन ट्रांजैक्शन, ऑनलाइन ट्रांजैक्शन मतलब आप जो भी ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करेंगे अगर आप इसे इनेबल करते हो तो हो जाएगा, नहीं तो ये फेल होने वाला है। इसी के साथ नीचे की तरफ इंटरनेशनल और डोमेस्टिक है। डोमेस्टिक मतलब इंडिया में जितने भी ऑनलाइन ट्रांजैक्शन होंगे इसे इनेबल या फिर डिसेबल कर सकते हो। इसी के साथ इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन करते हो तो यहाँ पे आपको इसे भी इनेबल करना होता है। फिलहाल मैं इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन नहीं करता, मैं सिर्फ online usage ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करता हूँ डोमेस्टिक में, इसलिए इसे यहाँ पे इनेबल करता हूँ। इसी के बाद यहाँ पे देख सकते हैं पीओएस ट्रांजैक्शन मैं नहीं करता, इसीलिए यहाँ पे मैं डिसेबल ही रखने देता हूँ। कॉन्टैक्टलेस ट्रांजैक्शन मैं नहीं करता, अगर आप करते हो तो इसे इनेबल करना है, अगर आप नहीं करते तो इसे डिसेबल कर सकते हो। अगर आप इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन करते हो तो यहाँ से इनेबल नहीं तो डिसेबल रख सकते हो। और अगर आप एटीएम ट्रांजैक्शन करते हो तो यहाँ से आप इनेबल या फिर डिसेबल कर सकते हो। फिलहाल मैं ये भी कर देता हूँ और ये भी कर देता हूँ। मैं आपके लिए ये वीडियो बना रहा हूँ और आप चाहते हो इसका सेट your spend limit, तो यहाँ से आप लिमिट भी सेट कर सकते हो। फिलहाल मैं यहाँ पे सेव कर देता हूँ। जैसे यहाँ पे मैं सेव करूँगा तो मेरे मोबाइल नंबर पर फिर से एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी मुझे यहाँ पे एंटर करना है। तो मैं कॉपी कर देता हूँ और यहाँ पे मैं पेस्ट कर देता हूँ four eight seven four two seven. यहाँ पे देख सकते हो मैंने ओटीपी एंटर किया है। इसके बाद नीचे की तरफ कंटिन्यू का बटन है, उसके ऊपर क्लिक करूंगा। जैसे यहाँ पे मैं कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करूंगा तो यहाँ पे देख सकते हो अपडेट सक्सेसफुली हो चुका है। अभी मैं कोई भी ट्रांजैक्शन करता हूँ ऑनलाइन तो वो सक्सेसफुली हो जाएगा, कोई भी ट्रांजैक्शन मेरा फेल नहीं होने वाला है। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, आपको activate करने के लिए आपको कार्ड का पिन, क्रेडिट कार्ड का पिन जनरेट करना होता है। उसके बाद आपको मैनेज ट्रांजैक्शन में जाके जो भी आप ट्रांजैक्शन करने जाते हो उसको आपको इनेबल करना होता है। यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे मेरे एक्टिवेशन का मैसेज भी आ चुका है और यहाँ पे सारी इंफॉर्मेशन आ चुकी है। तो कुछ इस तरह से आप घर बैठे अपने मोबाइल से SBI credit card को कुछ इस तरह से activate कर सकते हो। तो मुझे उम्मीद है ये छोटी सी जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं ऐसे ही नए इंटरेस्टिंग जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।